सवाई माधोपुर में बाघिन ने दो भाइयों पर हमला कर दिया है, जिसकी वजह से दोनों भाई घायल हो गए हैं। मामला शुक्रवार सुबह साढ़े आठ बजे का है। क्या कुछ पूरा मामला है, विस्तार से इसको लेकर के आपको जानकारी देते हैं। तो वहीं रेंजर कैलाश शर्मा ने इसको लेकर के पूरी जानकारी साझा की। उन्होंने बताया कि ग्रामीणों के अनुसार दोनों भाई अपनी भैंसों को खोजने गए थे। इसी दौरान बड़े भाई पर जंगली जानवर ने हमला कर दिया। छोटा भाई उसे बचाने गया तो वह भी घायल हो गया। हमले में घायल नरेंद्र योगी और मुकेश योगी पुत्र प्रभुदयाल योगी गोपालपुरा गाँव के रहने वाले हैं। उनका गाँव टाइगर रिजर्व से मात्र एक किलोमीटर दूर है। घायल नरेंद्र ने बताया कि सुबह करीब साढ़े आठ बजे मैं और बड़ा भाई मुकेश भैंसों को खोजने के लिए गोपालपुरा गाँव के पास बने एनिकट पर गए थे, जहाँ झाड़ियों में एक बाघिन और दो शावक मौजूद थे। इस दौरान बाघिन ने भाई पर हमला कर दिया। पहले चेहरे पर पंजा मारा और फिर जबड़े से मुँह पर हमला कर दिया। जैसे मैं भाई को बचाने के लिए दौड़ा तो बाघिन ने मुझ पर भी हमला कर दिया। हमारे साथ अन्य दो ग्रामीण भी थे। वो चिल्लाए तो उनकी आवाज़ सुनकर आसपास के खेतों में मौजूद ग्रामीण मौके पर पहुँचे। इसके बाद सभी लोगों के हो हल्ला करने पर बाघिन और उसके शावक जंगल की ओर चले गए। तो वहीं सूचना के बाद वन विभाग की टीम मौके पर पहुँची और घटनास्थल आरओपीटी और खंडार का बॉर्डर है। ऐसे में आरओपीटी रेंजर कैलाश शर्मा और खंडार रेंजर राम खिलाड़ी मीणा स्टाफ के साथ पहुँचे। दोनों घायलों को बहरावंडा सीएचसी लेकर गए। डॉक्टर ने उनको सवाई माधोपुर जिला अस्पताल में रेफर कर दिया। फिलहाल जिला अस्पताल में दोनों घायलों का उपचार जारी है। हम उम्मीद करते हैं कि दोनों घायल जल्द से जल्द स्वस्थ हों। तो वहीं आपको बता दें कि रणथम्भौर में सैंतीस सालों में बाघों ने 16 लोगों को मार गिराया है। तो वहीं तीन महिलाओं समेत 16 लोगों की मौत बाघों के हमले की वजह से हो चुकी है। हमलों में से सिर्फ पाँच हमले नेशनल पार्क के बाहर हुए, दो को छोड़कर सभी हमले नर बाघों ने किए थे। ग्यारह बाघों ने 16 लोगों को मारा। इनमें बाघ टी ट्वेंटी फोर ने चार और टी एक सौ चार ने तीन लोगों को मारा। तो वहीं जानकारी जो है, जो डेटा सामने आता है उसके अनुसार 2019 में सबसे ज़्यादा लोगों ने जान गंवाई है। उन्नीस सौ सत्तासी में पहला हमला हुआ। ये घटना त्रिनेत्र गणेश मंदिर रोड पर हुई थी। तो वहीं अगर 2005 की बात करें तो खंडार क्षेत्र में फसल को पानी दे रहे 60 वर्षीय किसान को बाघ ने मारा था। 2010 में बाघों ने तीन लोगों को मार डाला था। बाघों के हमले में तीन लोग मारे गए, एक व्यक्ति की मौत हुई 2015 में, 2018 में दो लोग मारे गए, 2019 में पांच लोगों की बाघों के हमले में जान गई। और इस बार जिस तरीके से आज बाघ ने, बाघिन ने जो हमला किया है उसमें भी इन दो लोगों की जान जा सकती थी, पर ऐसे में इनकी किस्मत अच्छी रही और दोनों बच पाए और अभी फिलहाल घायल हैं, अस्पताल में इनका उपचार चल रहा है और हम उम्मीद यही कर सकते हैं कि जल्द से जल्द स्वस्थ हों।